वेल्कम टू मैं चैनल फ्रेंड्स यह आप देख रहे हैं बातरूम फ्रेग्नेंस है और इसके उपर लिखा गया है कि रीप्लेस एवरी 3-4 विक्स इसे हमें 3-4 हफतों के बीची चेंज कर देना है जैसा कि हमारे बातरूम में बहुत स्मेल हो जाती है और बहुत ही दिक्कत ह होती है तो यह इसका यूज इसी के लिए होता है कि आपके बातरूम में आप जाएंगे तो बहुत ही अच्छी खुश्बू आएगी स्मेल नी आएगी लेकिन इसमें कुछ डायरेक्शन्स दिये गए हैं कि जैसे आप जब इसे खोलते हैं मैं इसे आपको खोल के दिखाती क्या है यह है है तो यह जाएगी सान्स दिये घुश्बू अब्यागी सांपी तो बहुत हैं तो लेक्ट दिये खुश्बू ध तो इसे खुश्बू है जबूरेक्शन्स दिए तो आप यह देख ही रहे हैं कि अंदर से यह कितना खुपसूरत है और इसकी खुश्बू भी बहुत अच्छी है लेकिन इसमें हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है कि अगर आपने इसकी पैकिंग खोल लिया है तो आप इसे अपने हातों पे ना अपनी आखों पे ना लग खरीदी मार्किट से खरीदा और थोड़ा सा भी डैमेज है या फिर कहीं से लीक कर रहा है तो आप इसको तुरंट चेंज कर लें डैमेज प्रोडेक्ट बिल्कुल ना खरीदें बस इससे बच्चों से दूर रखें और यह हमारा हैंगिंग टांगने के लिए दिया गया है आप इसे दिवार पे इस तरह से टांग सकते हैं कहीं आपका हुक लगा है कील लगी है तो यह हमारा उसके लिए यह दिखाया गया है कि इसको किस तरह से टांग ना है इसमें जो है इसके डाइरेक्शन्स तो दिये गए है कि जो है आपको यहां पर साइड में दिया गया है किस तरह से खोलना है और लगाना है और इसमें इसकी कोस्ट दी गई है 55 लुपीस का है यह ज्यादा महंगा भी नहीं है मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा यह इसका कलर भी पिंक है खुश्बू भी अच्छी है और बहुत ही आप इसे यूज करके देखना 10 ग्राम्स और इसे हर महीने बदलना है जैसा कि लिखाई है 3-4 विक्स इसको हर महीने चेंज करना है तो बस इतना ही है इसमें मुझे तो बहुत अच्छी कंपनी लगी इसकी AER पॉकेट कंपनी भी अच्छी है और इसकी जो है फ्रेग्नेंस है बहुत ही अच्छी है जब आप इसे यूज करेंगे तो आप तब देखिएगा मैंने तो अपने यार रूम्स में भी लगाया है और जितने भी कमरे हैं मैंने वहाँ पर हैंक कर दिया है कमरों में भी बहुत ही अच्छी खुश्बू आती है तो आप बताईएगा कि आपको कैसा लगाई है तो थैंक यू फ्रेंस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा इसी के साथ वीडियो को शेयर भी कीजिएगा थैंक यू